Hello friends, welcome back to my channel. आज हम सब जानेंगे महिलाओं के हेल्थ से जुड़ी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट समस्या, ब्रेस्ट लंप स्तनों में गांठ के बारे में। जैसे ही एक महिला को अपने स्तन में गांठ फील होती है या स्तन की टेक्सचर में कोई बदलाव फील होता है, उन्हें बहुत डर लगने लगता है। कई सवाल मन में उठने लगते हैं। जो सबसे ज़्यादा डर लगता है कि कहीं यह लंप ब्रेस्ट कैंसर तो नहीं है। तो फ्रेंड्स, आपको घबराना नहीं है। लगभग 80 परसेंट केसेस में या ब्रेस्ट लंप जो होते हैं वो बिनाइन होते हैं, non cancerous होते हैं। लगभग 20 परसेंट केसेस में ये लंप Cancerous होते हैं। कोई लंप Cancerous है या बिनाइन है वो डिपेंड करता है महिला की एज क्या है, जो लंप है उसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, कैसा है टच में, उसका मार्जिन्स एंड मोबिलिटी कैसी है, आप में कोई प्रीवियस हिस्ट्री थी कोई हाई रिस्क या कैंसर के लिए, इन सारी चीज़ों को देखकर डिसाइड किया जाता है कि यह ब्रेस्ट लंप बिनाइन है या Cancerous है। तो फ्रेंड्स, आपको डरना नहीं है। जैसे ही आपको ब्रेस्ट लंप फील होता है आप अपने डॉक्टर के पास इमीडिएटली कंसल्ट करें। डॉक्टर आपके कंडीशन को देखते हुए आपको मैमोग्राफी या फिर अल्ट्रासाउंड ब्रेस्ट का करवाने का एडवाइस देते हैं, या फिर एफ एन ए सी या जो टिश्यू है उसकी बायोप्सी भेजी जाती है और उसके रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आपका ट्रीटमेंट एडवाइस किया जाता है। लेकिन पहली बात समझने की जो है वो है कि आपको लंप फील होता है तो घबराना नहीं है। यह लंप बिनाइन और Cancerous दोनों हो सकता है। बिनाइन लम्प्स जो होते हैं यूजुअली डेंजरस नहीं होती है, ख़तरनाक नहीं होती है, वो लोकलाइज्ड ग्रोथ होती है टिश्यू की, जहाँ पे वो जो कोशिकाएँ हैं उसकी ओवर ग्रोथ तो होती है लेकिन अनकंट्रोल ग्रोथ नहीं होती है। वहाँ ट्यूमर लोकलाइज्ड ट्यूमर बन जाता है जो पूरे शरीर में नहीं फैलता, वो वहीं पर रह जाता है। यूजुअली बिनाइन लंप जो होती है वो यंग एज में, यंग रिप्रोडक्टिव जो महिलाएँ होती है यूजुअली जो 35 इयर्स के अंदर होती है, उनमें ज़्यादा देखने को मिलती है। जो सबसे बिनाइन ट्यूमर है महिलाओं में पाया जाता है वो है fibrocystic disease of breast and fibroadenosis. Fibrocystic disease of breast जो है इसमें आपको स्तनों में छोटे-छोटे पानी भरे हुए सिस्ट बन जाते हैं। पेशेंट यूजुअली लंप प्रेजेंट करती है, यानी कि कोई लोकलाइज्ड गांठ नहीं होती है, पूरा जो ब्रेस्ट है वो गठीला गठीला टाइप का लगता है। और जो मेन कंप्लेन होती है वो है ब्रेस्ट पेन, यानी स्तनों में दर्द होता है। यूजुअली ये हार्मोन के इफेक्ट से होती है, सेल्फ लिमिटिंग कंडीशन होती है, अपने आप धीरे धीरे करके ये जो प्रॉब्लम है वो समाप्त हो जाती है। अगर नहीं होती है तो डॉक्टर एंड मेडिकेशन के हेल्प से, डॉक्टर एडवाइस के ज़रिए ये सॉल्व हो जाती है। दूसरी जो कॉमन प्रॉब्लम है वो है fibroadenoma या एक लोकलाइज्ड वेल डिफाइंड ट्यूमर है, जहाँ पे जो है ट्यूमर एकदम फर्म ट्यूमर पाया जाता है, वेल मार्जिन्स होते हैं, एकदम मार्जिन्स राउंड क्लियर होते हैं और जो ट्यूमर है उसको हम घुमा सकते हैं ऊपर नीचे दाएं बाएं, इसकी मोबिलिटी होती है, ट्यूमर की फिक्स्ड नहीं होती है। यंग एज में मिलता है और यूजुअली पेनलेस होती है fibroadenoma. अगर ऐसा ट्यूमर मिलता है तो उसका अल्ट्रासाउंड एफएनएसी कराते हैं। अगर इससे कोई Cancerous नहीं होता है तो इसे रेगुलर फॉलोअप पे भी छोड़ सकते हैं, या फिर इसका साइज बड़ा है, इससे आपको तकलीफ़ हो रही है तो इसे हम सर्जिकली निकाल भी सकते हैं। यह ख़तरनाक नहीं होती है, ये आपको Breast में कहीं स्प्रेड नहीं करती है, लेकिन आपको बढ़ती उम्र में आपको कोई लंप फील हो रहा है तो उसके कैंसर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। चालीस के बाद Breast lump के कैंसर होने की संभावनाएँ बढ़ती चली जाती है और अगर मेनोपॉज के बाद, मेनोपॉज के आसपास अगर आपको Breast में कोई लंप मिलता है तो हायर चांसेस होते हैं कि ये Cancerous है। यूजुअली Cancerous lump जो होती है वो बहुत हार्ड होती है, मार्जिन्स इरेगुलर होते हैं, फिक्स्ड होती है, लाइक आपके चेस्ट वाल से या ऊपर की स्किन से फिक्स्ड होती है। लंप के साथ साथ अगर स्किन में कोई चेंजेस हैं तो जो कि लालिमा आ गई है जैसे कि, या स्वेलिंग आ गई है या स्पॉट्स बन गए हैं, स्वेलिंग के साथ साथ गड्ढे गड्ढे बने बन गए हैं तो चांसेस है कि ये जो लंप है वो Cancerous है। निप्पल भी चेंजेस हो जाते हैं, निप्पल से डिस्चार्ज होने लगता है तो Breast lump जो है कैंसर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। जब भी आपको Breast lump फील हो तो उसमें आर्मपिट को भी ज़रूर फील करें, क्योंकि कभी-कभी आर्मपिट में भी ट्यूमर फील होता है। कोई भी लंप मिले उसे लाइटली ना ले, नहीं लेना चाहिए। अगर आपको लंप मिलता है तो आपको आपके डॉक्टर को जल्द से जल्द कंसल्ट करना है, क्योंकि जो बेस्ट ट्रीटमेंट है breast cancer का वो है अर्ली डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट। अगर आपको शुरुआती दिनों में ही breast cancer का पकड़ लेते हैं तो इसका इलाज अच्छे से हो जाता है, सर्वाइवल रेट ज़्यादा होता है।